इस तरह का प्रॉब्लिम फेस कर रहे हैं और दोस्तों कैसे आप इस प्रॉब्लिम को फिक्स कर सकते हैं आज की इस वीडियो पर दोस्तों मैं आपको इसके रिगार्डिंग पर सॉलुईशन बताने वालाओ ठीक है ये आपका जो यहाप पर दोस्तों जूम मीटिंग है उसमें दोस्तों आप पर मीटिंग जोईन करना चाहते है या रिफियौर्यं फिक्स करना है ठीक है तो सबसे पहले तो दोस्तों आपको जो है इस बात का धियान रखना है कि आपका data connection जो है वो strong है या नहीं है ठीक है क्योंकि दोस्तों यह जो problem है आपको network के वज़े से आ सकते तो आप network को यहाँ पर fix कीजिए ठीक है तो यहाँ दोस्तों के से fix करना है मैं आपको वो भी show करके बताऊंगा लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू होने के बाद ठीक है तो यहाँ पर दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप यदि आपने जो हमारा चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को subscribe करके bell icon को click कर डीजिगा और यदि आप online से पेसा कामाना चाते हैं तो आप हमारा वीडियो description पर link check out कर सकते ठीक है तो चले दोस्तों हम यहाँ पर जो है वीडियो को शुरू करते हैं और दोस्तों सबसे पहले तो आपको जाना होगा setting पर सेटिंग उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जाना है उपर में दोस्तों यहाँ पर आप देख सेथी sim card और mobile network उसके बाद दोस्तों जाए अपने sim पर और दोस्तों network connection को switch करके देखिए ठीक है prefer network type पर जाके 4G, 3G, यारुफी आप तुझी कुछ भी आप दोस्तों connect करके आप network को change कीजिए ठीक है तो उसके बाद दोस्तों आप जो है अपने mobile को एक बार flight mode कीजिए flight mode कर देने के बाद आप जो है आपने phone को एक बार switch off कीजिए ठीक है यारुफी आप restart कर सकते तो restart करके दोस्तों आप जो है दुबारा से जाके try कीजिए आपका problem जो है दोस्तों इससे definitely fix हो जाएगा ठीक है तो यहाप दोस्तों आप सिंपली इस solution को यहाप पर try कर सकते उसके बाद दोस्तों आपको problem बिल्कुल नहीं आएगा लेकिन दोस्तों यदि आपको problem दुबारा से आते तो आपको क्या करना है आप दोस्तों जाएए अपने प्लेश्टर पर और दोस्तों एक बार जो है अपने update को चेक कीजिए ठीक है यदि आपका जो यहाप दोस्तों जूम क्लाउड मीटिंगे पर ठीक है उसमें update आया हुआ है तो आप एक बार अपडेट कीजिए अपडेट करने के सारे साथ दोस्तों आप जाएए अपने setting पर और दोस्तों यहाप पर जाके आपको नीचे स्क्रोल डाउन करके apps पर जाना है ठीक है apps उसके बाद मेनेज़ पर मैंने चाहिए व्यारफ इंस्टोल एप करके आपको option मिलेगा उसके बार आपको यहाप पर जो है सर्च करना होगा जूम application ठीक है तो चले दोस्तों हम यहाप पर जो है सर्च करते लेकिन दोस्तों इसको थोड़ा सा यहाप पर loading होना बागी है तो उसके बारी दोस्तों इसको करनी के बाद आपको जाना है एप परमीशन पर और सारे सास्तों इसको डिटा है उसको क्लीर आप कीजिए और data clear करने के बाद दोस्तों आपको जाना है एप permission पर और सारे permission को allow करना है तो इस पतारा से दोस्तों आपको allow करना है और दोस्तों यहाँ पर नीचे scroll down करके जाए restrict data uses पर और इन सभी blue tick को off करके दुबारा सोन कीजिए और okay कर दीजिएगा तो दोस्तों clear data और permissions को allow कर देने क बाद आपको जो है mobile को restart करना होगा ठीक है mobile restart करने के बाद उस्तों आप जाकी check कीजिए आपका जो प्रॉब्लम ने वह यहीपर fix हो जाएगा ठीक है तो इस तरह से दोस्तों आपका जो यहाँ पर data connection का जो प्रॉब्लम नेक्शन चैन्शन कर रहे तो इन solution के बाद आपका problem एकदम से फिक्स हो जाएगा आप जाके चेक कर लिए यहीं प्रॉब्लेम दुबारा से आ जाते हैं आप दोस्तों एप्लिकेशन को एक बार आन इंस्टोल करके रिंस्टोल कर जाएगा तो इन सभी स्वाइशन के मदद से दोस्तों आपका जो यहाप पर फेल्ट करके देखे करनेक्शन का जो सर्वर का प्रॉब्लेम आ रहा है वह दोस्तों इन सोलेशन के मदद से आप फिक्स कर सकते तो आज के लिए दोस्तों बस इतने उमीड करते वीडियो आपको जो है पसने आओगा ठेंक्स रुवाचिं झाल